नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं करिश्मा। आज 67वीं bpsc की परीक्षा bihar के कई केंद्रों पर आयोजित की गई थी। इस परीक्षा में अलग अलग जिलों से जो परीक्षार्थी है वो शामिल होने आए हुए थे, लेकिन इस बीच जो हुआ वो बेहद ही चौंकाने वाला है। आपको बता दें कि लखीसराय जिले से एक बड़ी खबर सामने आई है। वहां परीक्षा के दौरान एक छात्र की मौत हो जाता है। bpsc 67वीं की परीक्षा देने छात्र लखीसराय पहुंचा हुआ था और इस दौरान उनकी मौत हो जाती है। कारणों का अभी तक पता नहीं लग पाया है। आपको बता दें कि 67वीं bpsc की परीक्षा bihar के अलग अलग केंद्रों पर आयोजित की गई थी। लखीसराय जिले में भी कई केंद्र बनाए गए थे और परीक्षार्थी बनारस का रहने वाला बताया जा रहा है। bpsc की परीक्षा देने आए एक युवक की मौत हो गई। घटना लखीसराय जिले के आर लाल कॉलेज की बताई जा रही है। मृतक की पहचान उत्तर प्रदेश के सोनभद्र के बनारसी सिंह के रूप में हुई है। जो वहां लोग थे उनके अनुसार बनारसी परीक्षा केंद्र पर पहुंचा और जैसे ही अंदर गया वो बेहोश हो गया। उसे इलाज के लिए तत्काल लखीसराय सदर अस्पताल ले गया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दी। हालांकि क्या वजह हुई और वो छात्र क्यों बेहोश हुआ इसका अभी तक कारण नहीं पता चला है। हो सकता है कि छात्र को पहले से ही कोई गंभीर बीमारी होगी जिसके कारण छात्र परीक्षा हॉल में पहुंचते ही बेहोश हो गया और उसे अस्पताल ले जाना गया। हालांकि डॉक्टरों ने छात्र को मृत घोषित कर दिया। आपको बता दें कि पुलिस के अनुसार परीक्षार्थी के पास आधार कार्ड और एडमिट कार्ड के आधार पर उनकी पहचान हुई है कि उनका नाम बनारसी सिंह है और वह उत्तर प्रदेश के सोनभद्र का रहने वाला है। उसकी मौत किन कारणों से हुई यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। पुलिस उनके परिजन से संपर्क कर रही है। आपको बता दें कि 67वीं bpsc संयुक्त परीक्षा आज संपन्न हो गई, लेकिन इसी बीच पेपर लीक का भी मामला सामने आ गया है। कई के परीक्षा केंद्रों पर छात्रों ने हंगामा किया है। 38 जिलों में बनाए गए परीक्षा केंद्र में करीब 6 लाख से अधिक परीक्षार्थी 802 पदों के लिए अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। लखीसराय में शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त परीक्षा संचालन कराने के लिए चाक चौबंद व्यवस्था की गई थी। और आपको बता दें कि लखीसराय में 6000 से अधिक परीक्षार्थी शामिल हुए थे। प्रशासन के दौरान पूरी तरह से व्यवस्था की गई थी। निष्पक्ष कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए जिला आपूर्ति पदाधिकारी भी तैनात किए गए।
थे, लेकिन इस बीच जो घटना हुई वो बेहद ही चौंकाने वाली थी। एक छात्र की मौत हो गई, परीक्षा के दौरान उसकी मौत हो गई। हालांकि किन कारणों से वो छात्र बेहोश हुआ अभी तक इसका पता नहीं लग पाया है। और अधिक अपडेट के लिए आप बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर लें और Facebook पर लाइक करना न भूलें।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।